अगर आज के समय में हम लोग देश की राजनीति की बात करें और देश के राजनेताओं की बात करें और इसमें arvind kejriwal के बारे में बात ना करें, मुझे लगता है कि ये संभव ही नहीं है। अब आप देखिए, जितने कम समय में arvind kejriwal ने राजनीतिक रूप से जो सफलताएं पाई हुई हैं वो मुझे लगता है कि बड़ा, बड़े ही कम लोगों को मिली हैं। तो आज हम लोग arvind kejriwal के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। वर्तमान में दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं और आप देखिए इनकी पत्नी है, इनका बेटा है, इनकी बेटी है, इनका एक परिवार है। और दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं तो आप देखें दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में सात सीटें आपको देखने को मिलेंगी। नई दिल्ली इसकी राजधानी देखने को मिलेगी। arvind kejriwal का जन्म होता है सोलह अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ को हरियाणा के हिसार शहर में होता है। अगर आप लोग हरियाणा देखना चाहें तो देखिए ये है इनका हरियाणा, ठीक है, चंडीगढ़ इसकी राजधानी आपको देखने को मिलेगी। और आप देखिए इनका परिवार भिवानी के सिवानी गांव से संबंधित है और वैसे इनका ज्यादा समय उत्तरी राज्यों में गुजरा जो कि सोनीपत, हिसार आदि। arvind kejriwal के पिता का नाम गोविंद राम केजरीवाल, जो पेशे से एक इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रीशियन इंजीनियर थे। और arvind kejriwal का की माता का नाम गीता देवी, क्या गीता देवी। इनकी शुरुआती पढ़ाई कैंपस स्कूल हिसार और Christian missionary Holy Child school से हुई है। पढ़ाई में होनहार होने के कारण आप देखिए उन्नीस सौ पचासी में इन्होंने आईआईटी का एग्जाम दिया और जो आप देखते हैं देश में सबसे कठिन एग्जाम में से एक, एक होता है आईआईटी, और इसमें ये सफल भी रहते हैं। और आईआईटी में उन्होंने ऑल इंडिया में पाँच सौ तिरसठ बार रैंक प्राप्त किया और जिसके बाद इनको सफलतापूर्वक आईआईटी खड़गपुर में मैकेनिकल इंजीनियरिंग में दाखिला मिला। चार साल की इंजीनियरिंग को पूरा करने के बाद arvind kejriwal ने अपनी पहली नौकरी टाटा स्टील जमशेदपुर में की। और देखिए बिहार, उस समय आप लोग झारखंड बिहार का हिस्सा हुआ करता था। इसके बाद सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी करने के लिए arvind kejriwal ने नौकरी छोड़ दी और इस परीक्षा में सफल होने के बाद उन्नीस सौ तिरानवे में भारतीय राजस्व सेवा आईआरएस में शामिल हुए। और आप लोग बहुत सारे लोग यूपीएससी की तैयारी करते होंगे तो आपको मालूम भी होगा। उन्नीस सौ तिरानवे में वो आईआरएस के प्रशिक्षण के दौरान इनकी मुलाकात आईआरएस अधिकारी सुनीता से हुई और ट्रेनिंग पूरी होने के बाद arvind kejriwal की पोस्टिंग दिल्ली में हुई। इन दोनों ने शादी कर ली और arvind kejriwal का एक बेटा और एक बे-, बेटी है। बेटे का नाम पुलकित है और बेटी का नाम हर्षिता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इनकी पत्नी का नाम सुनीता है।
उन दिनों जब वह एक आईआरएस अधिकारी के रूप में काम करते थे तो केजरीवाल ने एक चपरासी रखने से इनकार कर दिया और अपनी मेज खुद साफ करते थे। तो आप देखिए शुरुआत से ही इन्होंने क्रांतिकारी जो कदम उठाना शुरू किए। उन्होंने मदर टेरेसा से भेंट की और इन्होंने मदर टेरेसा के आश्रम में दो महीने तक काम भी किया। इसके बाद उन्होंने क्रिश्चियन ब्रदर्स एसोसिएशन के साथ भी काम किया। अरविंद ने गांव के लिए रामकृष्ण मिशन के साथ जुड़कर विभिन्न तरह के कार्य किए गांवों के लिए। और आप देखिए कालांतर में इन्होंने नेहरू युवा केंद्र को अपने समाज कल्याण कार्य का मंच चुना और इन्होंने आयकर विभाग में काम करते हुए परिवर्तन नामक जन आंदोलन की शुरुआत भी की। और इन जन आंदोलनों के माध्यम से इन्होंने दिल्ली में होने वाले राशन कार्ड को लेकर जो स्कैम घोटाला हुआ था उसका पर्दा पर्दा फाश भी किया। नौकरी में रहते हुए arvind kejriwal ने पाया कि प्रक्रिया में पारदर्शिता की कमी है, विभागों में भ्रष्टाचार है। उन्होंने भ्रष्टाचार के खिलाफ जन लोकपाल बिल लाए जाने को लेकर चली अभियान में हिस्सा लिया और दिल्ली में पूर्व आईपीएस अधिकारी किरण बेदी और समाज सेवी अन्ना हजारे के साथ इन्होंने अनशन भी पर भी बैठे और सूचना का अधिकार अधिनियम को लेकर भी बहुत सक्रिय रहे। और ऐसा कहा जाता है कि लोकपाल हो या आप देखिए सूचना का अधिकार हो, ये arvind kejriwal आप देखते हैं पीछे से काम कर रहे थे इस पर और मास्टरमाइंड इन्हीं को कहा जाता है। अन्ना आंदोलन, अन्ना हजारे साहब तो आगे दिखाई दे रहे थे, उसकी रणनीति पूरी आप देखिए इन्हीं के द्वारा बनाई जा रही थी। उन्होंने लोगों को आरटीआई के प्रति जागरूक करने का काम भी किया। दिल्ली विधानसभा के बाद आप देखिए सन 2005 में देश की संसद ने भी सूचना का अधिकार अधिनियम यानी कि आरटीआई एक्ट पर मुहर लगा दी थी। इसके तहत आप लोग सूचना ले सकते हैं ना, उसी की बात हो रही है। फिर arvind kejriwal ने महात्मा गांधी के जन्म दिवस 2 अक्टूबर 2012 को से अपने राजनीतिक सफर की औपचारिक शुरुआत की। उन्होंने लोकपाल आंदोलन के कई सहयोगियों के साथ मिलकर जंतर मंतर पर 26 नवंबर 2012 को आम आदमी पार्टी का गठन किया, जिसका चुनाव चिन्ह झाड़ू है। और इसी दिन भारतीय संविधान अधिनियम की तिरसठवीं सालगिरह भी थी, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान आ चुका था और पूरी तरह से आप देख 26 जनवरी 1950 में लागू हो चुका था। लिहाजा औपचारिक रूप से अपने राजनीतिक राजनीतिक सफर की शुरुआत करने के बाद यह बेहतर दिन था। उन्होंने गांधी टोपी पर मैं भी आम आदमी लिखवा कर पहनी, यही पार्टी कार्यकर्ताओं की पहचान बन गई। और इसी इसी रोज उन्होंने अपने भावी राजनीतिक दल का दृष्टिकोण पत्र भी प्रस्तुत किया और विधिवत घोषणा भी की। हालांकि उनके पुराने सहयोगी किरण बेदी और अन्ना हजारे ने उनके इस कदम से खुश नहीं थे। इसके बाद arvind kejriwal ने डीएलएफ घोटाले का खुलासा किया। इसमें कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के दामाद रॉबर्ट वाड्रा और रियल एस्टेट डेवलपर डीएलएफ के बीच कथित भ्रष्टाचार का खुलासा शामिल था। बाद में उन्होंने तत्कालीन केंद्रीय विधि मंत्री सलमान खुर्शीद और उनकी पत्नी लुई खुर्शीद के ट्रस्ट के खिलाफ आंदोलन भी छेड़ा और इससे उनकी छवि एक भ्रष्टाचार को बर्दाश्त नहीं करने वाले इंसान की बन गई।
और फरवरी पहली बार आप देखेंगे कि 28 दिसंबर 2013 को वो मुख्यमंत्री बनते हैं। उनकी पार्टी को 70 में से 28 सीटें हासिल हुई थी, लेकिन लेकिन आप देखेंगे एक कांग्रेस के साथ गठबंधन किया था इन्होंने, लेकिन केवल उनचास दिनों के बाद आप देखिए 14 फरवरी को उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दी, त्यागपत्र दे दिया। और जिसका कारण उन्होंने बताया कि वह सरकार में रहते हुए अल्पसंख्यक सरकार के नाते भ्रष्टाचार विरोधी विधेयक पास कराने में नाकाम है। फिर आप देखिए इसके बाद 2015 में चुनाव होता है और फिर से दिल्ली विधानसभा चुनाव हुए और 14 फरवरी 2015 को भी अरविंद केजरीवाल ने बतौर मुख्यमंत्री फिर से आप देखते हैं कि दिल्ली की सत्ता संभाली। इस बार केजरीवाल को 70 में से सड़सठ सीटें मिली थी, यानी कि भारी बहुमत मिला था। और इसके बाद आप देखिए 2020 में दिल्ली में विधानसभा चुनाव हुए, उनकी पार्टी को 70 में से बासठ सीटें अपने नाम की और एक भारी बहुमत फिर से मिला। और अरविंद केजरीवाल लगातार तीसरी बार दिल्ली के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर भी आसीन हुए। उसके बाद आप देखिए पंजाब में इनकी पार्टी को सत्ता में आई, भगवंत मान Chief_Minister बने और इस तरह से आप देखें इनकी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी बन चुकी है, राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल चुका है। ये पहली बार सीएम बने तो इन कदमों से काफी चर्चा में रहे थे। सिक्योरिटी वापस लौटाई इन्होंने, बिजली की दरों में 50% की कटौती की घोषणा की, दिल्ली पुलिस और केंद्रीय गृह मंत्रालय के खिलाफ धरना दिया, रिटेल सेक्टर में रिटेल सेक्टर में एफडीआई को खारिज किया इन्होंने, केंद्रीय पेट्रोलियम पेट्रोलियम मंत्री रहे मुरली देव देवड़ा, वीरप्पा मोइली, उद्योगपति मुकेश अंबानी, उनकी कंपनी रिलायंस के खिलाफ एफआईआर के निर्देश भी दिए इन्होंने। और मोदी के खिलाफ चुनाव इन्होंने लड़ा लेकिन हार गए थे। 2014 में आप देखते हैं लोकसभा के चुनाव में वाराणसी निर्वाचन क्षेत्र से प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ा था। उन्हें करीब आप देखिए 3,70,000 वोट से हार का सामना करना पड़ा था। एक बात आप लोगों को और बता देता हूं, एक बात याद रखिएगा कि जो लोकसभा और विधानसभा के चुनाव होते हैं ना, इनमें अगर आपको चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। और आप देखिए 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। ये आप देखिए मफलर मैन का तमगा, खांसी करने वाली इमेज। arvind kejriwal अपनी खांसी की वजह से भी न केवल दिल्ली बल्कि देश भर में मशहूर हैं। मफलर को कानों में बांधने के चलते उन्हें मफलर मैन भी पुकारा जाता है, क्योंकि खांसी उनके लिए मुसीबत बनी हुई और इसके लिए उन्होंने सर्जरी भी कराई। अब उनकी खांसी कम देखने को मिलती है। केजरीवाल पर किताब आई, डॉक्यूमेंट्री भी बनी। arvind kejriwal पर एक किताब भी आई सन 2016 में और इसको प्राण कुरू कुरूप ने लिखा था। इनका नाम, इसका नाम था Arvind Kejriwal and the Aam Aadmi Party in inside look. और इसके अलावा arvind kejriwal एक डॉक्यूमेंट्री भी बनी जिसका निर्माण खुशबू रंगा रांका विनय शुक्ला ने किया। विनय शुक्ला इसके सह निर्माता थे। कई दिनों तक आप देखिए सेंसर से में फंसे रहने के बाद आखिर कोर्ट के जरिए यह मूवी 2016 में रिलीज हुई और दिल्ली के एक थिएटर में यह लगातार 8 सप्ताह तक चली थी।
arvind kejriwal पर किताब भी लिख चुके हैं। arvind kejriwal किताब भी लिख चुके हैं। बहुत कम लोगों को पता होगा कि arvind kejriwal किताब भी लिख चुके हैं। सन 2012 में आई 2012 में आई यह हार्पर कोलिंस की ओर से प्रकाश प्रकाश में आई थी और स्वराज नाम की इस किताब के केजरीवाल सहायक लेखक रहे और इसमें आप देखिए उन्होंने भ्रष्टाचार और भारतीय लोकतंत्र की स्थिति पर अपने विचार रखे थे। और इससे पहले वह सूचना का अधिकार व्यवहारिक मार्गदर्शिका के सहलेखक भी सहलेखक भी रह चुके हैं। इन्हें कई पुरस्कार मिले हैं। 2004 में आप देखिए Ashoka fellow civic engagement police मेंट पुरस्कार, 2005 में Satyendra Dubey memorial award IIT Kanpur सरकार पारदर्शिता में लाने के लिए उनके अभियान हेतु। 2006 में आप देखेंगे उत्कृष्ट नेतृत्व के लिए रमन मैग्सेसे अवार्ड। 2006 में लोक सेवा में CNN IBN Indian of the year इन्हें पुरस्कार मिला। 2009 में विशिष्ट पूर्व छात्र पुरस्कार उत्कृष्ट नेतृत्व के लिए आईआईटी खड़गपुर ने। 2013 में आप देखिए अमेरिकी पत्रिका फॉरेन पॉलिसी द्वारा 2013 के 100 सर्वोच्च वैश्विक चिंतक में शामिल किया गया। 2014 में प्रतिष्ठित टाइम मैगजीन द्वारा विश्व के सबसे प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में इन्हें शामिल किया गया। अब आप देखिए इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं। पूर्व गवर्नर नजीब जंग से विवाद। एक तो आपको बता दूं कि दिल्ली है केंद्र शासित प्रदेश, तो यहाँ शक्तियों को लेकर आप देखते हैं कि केंद्र सरकार, उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार में तनातनी चलती रहती है। तो 2015 में केजरीवाल ने नजीब नजीब जंग पर आरोप लगाया कि वे केंद्र सरकार के कहने के मुताबिक काम कर रहे हैं, विशेष कर अफसरों के तबादले में। और टीवी एंड का विवाद, arvind kejriwal ने अपने प्रचार के लिए टीवी एंड निकाला था, जिसमें वो परेशान करते रहे, हम काम करते रहे पंक्ति थी। और प्रशांत भूषण और योगेंद्र यादव के साथ आप पार्टी बनने में इन दोनों का भी योगदान था। बाद में इनके और arvind kejriwal के बीच रिश्ते खराब हो गए और एक वीडियो में arvind kejriwal इन दोनों को गालियां देते नजर आए थे, तब भी आप देखिए इनका विवाद में रहे थे। नकली डिग्री, arvind kejriwal पर यही आरोप है कि उन्होंने कई ऐसे लोगों को अपनी पार्टी से टिकट दिया जिनके पास फर्जी डिग्रियां हैं। और one man party, Arvind Kejriwal अक्सर पार्टी के लोग ये आरोप भी लगाते हैं कि वह अरविंद अरविंद पार्टी को किसी लोकतांत्रिक तरीके के बिना अपनी मर्जी से चलाते हैं और उनमें घमंड भी है। दिल्ली पुलिस, दिल्ली पुलिस केंद्र सरकार के अंतर्गत आती, इस वजह से आप देखिए अक्सर arvind kejriwal और दिल्ली पुलिस के बीच तनाव का माहौल बना रहता है। उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में दिल्ली पुलिस को ठुल्ला कहा था। बिजली बिल की अधिकता, इनके मुख्यमंत्री रहते हुए मुख्यमंत्री निवास में बिजली बिल एक लाख रुपए आया था और इस पर विपक्ष ने कहा था कि वे लोगों के पैसे से अपना सुख भोग रहे हैं और उनके निवास पर आप देखिए 35 एसी और कई कूलर होने की बात भी सामने आई थी। और अपने महल को आप देखते हैं, अपने मुख्यमंत्री आवास को चमकाने, उसमें आप देखिए पैसे खर्च करने का भी आरोप लगता रहा है इन पर। तो ये मुख्यमंत्रियों की जो सीरीज चल रही है ना, इसमें आप देखिए arvind kejriwal की कहानी हो गई। और भी आप लोगों को किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी हो तो आप लोग जरूर नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।